अज़ हम पढ़ेंगे 10s and 1s 10s means 1, 0, 10 1s means 1 यहाँ पर हम दो रेट ट्रेंगल बनाएंगे और हम उस पर एक पर लिख देंगे 10s और एक पर 1s इसके अंदर हम नंबर लिख देते हैं इस बॉक्स में 2, इस बॉक्स में 3 2 10s मतलब 10s मतलब 10 तो 2 बार हम 10 लिख देंगे 10 plus 10 और 3 1s मतलब 3 बार 1 1 लिख देंगे 1, 1, 1 अब इन सब को हम एट कर देंगे तो 10 10 20 plus 1, 2, 3 तो टोटल हमारा हो गया 23 इसी तरीके से अब सरकल में हम लिखते हैं यह हमारा हो गया 10s और यह हो गया 1s इसमें हम लिख देते हैं 5 इसमें लिख देते हैं 2 5 5 10s मतलब 5 टाइप 10 लिख देंगे 1, 2, 3, 4, 5 और 2 1s मतलब 2 बार 1, 1, 1 टोटल एट कर देंगे 50 प्लस 1, 2 52 एक और देख लिखते हैं अब हम बताएंगे ट्राइंगल, ओके यहाँ पर लिख देंगे 10s और यहाँ पर 1s यहाँ ले लेंगे 3 यहाँ लेंगे 3, ओके 3 10s मतलब 3 टाइम 10 ओके, 1, 2, 3 ओके, 3 1s मतलब 3 टाइम 1 1, 2, 3 टोटल एक कर देंगे 10, 10, 10 30 प्लस 1, 2, 3 टोटल हो गया 33 सो, समझ में आ गया होगा आप लोगों को थैंकियो सो माच, बाई बाई